नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Current Affairs 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ये 25 क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमने वही क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकते हैं और इन 25 क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल के साथ हल करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत कौन से स्थान पर है? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में लाए हूँ, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर भी लगा सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत जो है 142वें स्थान पर है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। प्रीवियस ईयर 2019 में भारत की रैंकिंग कौन सी थी? तो 2019 में भारत जो है 140वें स्थान पर था, लेकिन भारत जो है इस साल दो पायदान पीछे खिसक कर 142वें स्थान पर आ गया है। ठीक है, ये जो इंडेक्स है ये इंडेक्स 180 देशों के पत्रकारों को उपलब्ध स्वतंत्रता के आधार पर बनाया जाता है। कितने देशों के? 180 देशों के पत्रकारों पर ये सर्वे किया जाता है, उसके बाद ये इंडेक्स जो है तैयार किया जाता है। यदि हम बात करें कि इस इंडेक्स में पहले स्थान पर कौन सा देश है, सारे फैक्ट आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो पहले स्थान पर है नॉर्वे। ठीक है, पहले स्थान पर नॉर्वे देश है और नॉर्वे जो है लगातार चौथी बार पहले स्थान पर है। दूसरे स्थान पर कौन है? तो दूसरे स्थान पर फिनलैंड है। तीसरे स्थान पर कौन है? तो तीसरे स्थान पर है डेनमार्क। ठीक है, और ये सर्वे जो है, ये इंडेक्स जो है 180 देशों के सर्वे के बाद ये इंडेक्स बनाया जाता है। तो अंतिम पायदान पर यानी कि 180वें स्थान पर कौन सा देश है? तो 180वें स्थान पर है उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया जो है लास्ट पायदान पर है इस इंडेक्स में। तो जितने भी फैक्ट मैंने बताए हैं ये सारे के सारे परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो आप इसको याद रखेंगे। नंबर सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन बीमारी से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो कोरोना वायरस से मुक्त होने वाला पहला राज्य बन गया है गोवा, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पर यानी कि गोवा में कोई भी कोरोना का मरीज नहीं है। पहले यहाँ पर सात मरीज थे जो कि कोरोना वायरस से संक्रमित थे, लेकिन सभी मरीज जो है डिस्चार्ज होकर ठीक होकर घर पहुँच गए हैं। और दूसरा जो है कोरोना मुक्त राज्य, राज्य कौन सा बना है? तो दूसरा कोरोना मुक्त राज्य बना है मणिपुर। ठीक है, तो इसको भी आप याद रखेंगे। और ये पहला कोरोना मुक्त राज्य बना है गोवा। तो एक क्वेश्चन गोवा से हमेशा पूछा जाता है कि गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है 19 दिसंबर को। 19 दिसंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा जो है पुर्तगाल से मुक्त हुआ था। तो आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी आईटीटीएफ वर्ल्ड रैंकिंग 2020 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो आईटीटीएफ वर्ल्ड रैंकिंग 2020 में चीन के फैन जोडोंग जो है शीर्ष पर रहे हैं। ए ऑप्शन से हो जाएगा। यदि हम बात करें दूसरे स्थान पर कौन है, तो जू जिन जो है ये दूसरे स्थान पर हैं, ये भी चीन के हैं।
और जो अजंता शरद कमल हैं ये इकतीसवें स्थान पर हैं, अपने देश भारत के हैं। ये कौन से स्थान पर हैं? ये इकतीसवें स्थान पर हैं। एक टर्म लिखा है I T T F, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कोविड नाइन्टीन के कारण यूनेस्को विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित कर दिया है? तो यूनेस्को विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित कर दिया है चाइना ने। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब एक यहाँ पर टर्म लिखा है यूनेस्को, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Education Scientific and Cultural Organisation. Hindi में इसको बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पैंतीस, पैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है पेरिस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किसने किया है? तो किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया है नरेंद्र सिंह तोमर ने। सी ऑप्शन से हो जाएगा। ये नरेंद्र सिंह तोमर ये कौन है? तो ये केंद्रीय कृषि मंत्री हैं। ये किसान रथ मोबाइल ऐप ये क्या है? तो देखिए लॉकडाउन के दौरान किसान परेशान ना हो इसलिए ये किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। इस ऐप के माध्यम से किसान व व्यापारी आसानी से फसलों की खरीदारी व बिक्री कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्रिक किंगडम के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो क्रिक किंगडम के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रोहित शर्मा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अब एक टर्म लिखा है क्रिक किंगडम, ये क्या है? तो देखिए क्रिक किंगडम जो है दुबई की एक ऑनलाइन क्रिकेट एकेडमी है। इस एकेडमी के माध्यम से स्टूडेंट, कोच और जो अन्य क्रिकेट एकेडमी होती हैं वो कोचिंग ले सकती हैं। ठीक है, तो जो क्रिकेटर है रोहित शर्मा, इनको क्रिक किंगडम का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लिखी गई पुस्तक shuttling to the top story of PV Sindhu के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक है shuttling to the top story of PV Sindhu, इसके लेखक हैं कृष्णा स्वामी वी. तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सी हो जाएगा। इस पुस्तक में क्या है? तो देखिए इस पुस्तक में फेमस बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु के प्रारंभिक जीवन से चैंपियन बनने तक का जो उन्होंने स्ट्रगल किया है उसका वर्णन किया गया है। पीवी सिंधु कौन है? टॉप बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और इन्होंने जो है ओलंपिक में रजत पदक जीता है और रजत पदक जीतने वाली ये भारत की पहली और एकमात्र महिला खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस बैडमिंटन खिलाड़ी को I am badminton जागरूकता अभियान के ब्रांड एम्बेसडर के लिए चुना गया है? तो I am badminton जागरूकता अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है पीवी सिंधु को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सी हो जाएगा। ये I am badminton जागरूकता अभियान ये क्या है? तो देखिए ये जो अभियान है विश्व बैडमिंटन संघ का एक जागरूकता अभियान है और इसका ब्रांड एम्बेसडर पीवी सिंधु को बनाया गया है। और पीवी सिंधु के संदर्भ में हमें एक बात और याद रखना है कि इनको अभी आंध्र प्रदेश ने अपनी एंटी करप्शन हेल्पलाइन का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, तो इसको भी आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? तो देखिए शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद को अभी हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा विश्वनाथन आनंद पांच बार विश्व शतरंज चैंपियनशिप भी रहे हैं, तो आप इसको याद रखेंगे। नंबर दस क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द हाल ही में बांग्लादेश का नया राष्ट्रीय नारा बना है? तो बांग्लादेश का नया राष्ट्रीय नारा बना है, उस नारे का नाम है जॉय बांग्ला, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा। और बांग्लादेश का राष्ट्रगान कौन सा है ये पूछा जाता है, तो बांग्लादेश का राष्ट्रगान है आमार सोनार बांग्ला। क्या है? आमार सोनार बांग्ला जो है ये बांग्लादेश का राष्ट्रगान है। और इसके रचयिता कौन है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो हैं इसके रचयिता हैं। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने भारत का राष्ट्रगान जन गण मन भी लिखा था। ठीक है, अब ये जो है इसका नया राष्ट्रीय नारा बना है जॉय बांग्ला, किसका बना है? बांग्लादेश का बना है। तो बांग्लादेश की राजधानी क्या है? बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। ठीक है, और बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? मुद्रा है टका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, विश्व विरासत दिवस यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये विश्व विरासत दिवस ये हर साल 18 अप्रैल को मनाया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। इस वर्ष के लिए विश्व धरोहर दिवस की थीम क्या थी? तो 2020 में इसकी थीम थी साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी, यानी कि shared culture, shared heritage and share responsibility 2020 में थीम थी। और ये जो दिवस है 18 अप्रैल को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों के संरक्षण के लिए लोगों को जागरूक करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएएस अधिकारी कपिल देव त्रिपाठी को हाल ही में किसका सचिव नियुक्त किया गया है? तो कपिल देव त्रिपाठी को अभी हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का सचिव नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन से हो जाएगा। जो कपिल देव त्रिपाठी हैं ये असम मेघालय कैडर के 1980 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। ठीक है, और इन्होंने जो है संजय कोठारी का स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल कंपनी ने दृष्टिहीन लोगों के लिए किस नाम से कीबोर्ड विकसित किया है? तो गूगल कंपनी ने अभी हाल ही में टॉकबैक नाम से कीबोर्ड विकसित किया है और ये जो है ब्लाइंड लोगों को टाइपिंग करने के लिए बनाया गया है। ठीक है, इसका नाम आपको याद रखना है, इसका नाम क्या है? टॉकबैक इसका नाम है और इसको गूगल ने विकसित किया है और ये जो है ब्लाइंड लोगों को टाइपिंग करने में मदद करेगा। अब इसको गूगल ने डेवलप किया है। तो गूगल क्या है? गूगल एक प्रसिद्ध सर्च इंजन है। स्थापना उन्नीस में हुई थी। हेडक्वार्टर जो है कैलिफोर्निया में है और गूगल के संस्थापक हमेशा पूछा जाता है तो सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज गूगल के संस्थापक हैं और वर्तमान में सीईओ हैं सुंदर पिचाई। इतने फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस प्रसिद्ध कार्टून एनिमेशन के निर्देशक जीन डिच का हाल ही में निधन हो गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले तो आपको इनका नाम याद रखना है, इनका नाम है जीन डिच। तस्वीर में आप देख पा रहे होंगे, ये जो है famous cartoon animation Tom and Jerry के निर्देशक थे। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा और ये ऑस्कर पुरस्कार से भी सम्मानित थे और पंचानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक स्थलों पर थूकने पर आपदा प्रबंधन कानून की किस धारा के तहत दंडनीय अपराध बनाया गया है? तो देखिए, अभी तक सार्वजनिक स्थलों पर थूकना उतना दंडनीय नहीं था, इतने सख्त नियम नहीं थे, लेकिन अब सार्वजनिक स्थलों पर थूकना आपदा प्रबंधन कानून की धारा इक्यावन बी के तहत दंडनीय अपराध बनाया गया है। इस धारा के अंतर्गत यदि आप सार्वजनिक स्थलों पर थूकते हैं तो आपको एक साल तक की सजा हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में नासा के द्वारा खोजे गए पृथ्वी के आकार के एक्सोप्लैनेट का क्या क्या नाम रखा गया है? तो नासा ने अभी पृथ्वी के आकार का एक एक्सोप्लैनेट खोजा है, इसका नाम रखा गया है केपलर सोलह सौ उनचास सी। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सी हो जाएगा। ये है केपलर सोलह सौ उनचास सी और ये जो है पृथ्वी के आकार का है, ठीक है। लेकिन इसकी पृथ्वी से दूरी पूछी जाए कि पृथ्वी से इसकी दूरी कितनी है, तो 300 प्रकाश वर्ष जो है इसकी पृथ्वी से दूरी है, ठीक है। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि परीक्षा में एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine into four six into ten to the power fifteen metre में होता है। यदि किलोमीटर में पूछे तो पंचानवे खरब किलोमीटर लगभग एक प्रकाश वर्ष की दूरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सबसे बड़ा मुफ्त भोजन कार्यक्रम मिशन अन्ना सेवा किसने शुरू किया है? तो ये मिशन अन्ना सेवा कार्यक्रम रिलायंस फाउंडेशन के द्वारा शुरू किया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। रिलायंस फाउंडेशन ने लॉकडाउन के समय में देश के तीन करोड़ गरीबों को मुफ्त में भोजन देने के लिए इस मिशन की शुरुआत की है और ये प्राइवेट फाउंडेशन के द्वारा शुरू की किया गया दुनिया का सबसे बड़ा मुफ्त भोजन कार्यक्रम है, तो आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मोहम्मद रफ़ीक किस राज्य के हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो ये मोहम्मद रफ़ीक जो हैं ये उड़ीसा राज्य के हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। देखिए अभी जो है तीन राज्यों के हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं, तो तीनों के हमें पता होना चाहिए। उड़ीसा हाई कोर्ट के कौन बने हैं? मोहम्मद रफ़ीक बने हैं। मेघालय हाई कोर्ट के कौन बने हैं?
विश्वनाथ सोमेदेर ये जो है मेघालय हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं और मुंबई हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं दीपंकर दत्त। तो ये तीन हाईकोर्टों के जो नए चीफ जस्टिस बने हैं, इनका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाइसेनिया करसे का निधन हो गया है? तो ये लाइसेनिया करसे आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे और ये जो है फिजी के पूर्व प्रधानमंत्री थे, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सी हो जाएगा। ये सन 2000 से 2006 तक फिजी देश के प्रधानमंत्री रहे थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है। अब ये फिजी के थे तो फिली की, फिजी देश की राजधानी क्या है? तो फिजी देश की राजधानी है सूबा, ठीक है, सूबा यहाँ की राजधानी है और यहाँ की मुद्रा है फिजियन डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने तिरंगा पहल के तहत रैपिड स्क्रीनिंग शुरू की है? तो तिरंगा पहल के तहत रैपिड स्क्रीनिंग शुरू की है केरला राज्य सरकार ने। बी ऑप्शन से हो जाएगा। इस पहल के द्वारा कोविड नाइन्टीन के लक्षणों की रैपिड स्क्रीनिंग की जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर ये तिरंगा है, इसका फुल फॉर्म बनता है, इसका फुल फॉर्म है टोटल इंडिया रिमोट एनालिसिस निरोग अभियान, ठीक है। ये तिरंगा पहल जो पहल है इसका फुल फॉर्म है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार स्पोर्ट टीवी चैनल ने किसे संयुक्त रूप से आईपीएल इतिहास का सर्वश्रेष्ठ कप्तान चुना है? तो स्टार स्पोर्ट टीवी चैनल ने संयुक्त रूप से महेंद्र सिंह धोनी एवं रोहित शर्मा को सर्वश्रेष्ठ कप्तान चुना है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। साथ ही आपको याद रखना है कि विराट कोहली को लीग का सबसे सफल भारतीय बल्लेबाज भी चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन जैक मा को पीछे छोड़कर एशिया का सबसे अमीर शख्स बन गया है? तो जैक मा को पीछे छोड़कर एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति बन गया है मुकेश अंबानी, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा। और यदि पूछे कि विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो इनका नाम आपको याद रखना है, ये हैं जेफ बेजोस। कौन है? जेफ बेजोस जो हैं ये संसार के सबसे अमीर व्यक्ति हैं और ये जो जेफ बेजोस हैं ये अमेजान के संस्थापक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेज़बानी करेगा अपना देश भारत, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन से हो जाएगा। ये जो चैंपियनशिप है इसका आयोजन नवंबर दिसंबर 2020 में होगा और इसमें पुरुष एवं महिला दोनों शामिल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस किस दिन मनाया जाता है? Most important question है। तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस हर साल 24 अप्रैल को मनाया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। याद रखना है आपको 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। कब? 24 अप्रैल उन्नीस को तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे पारित किया गया था। कब किया गया था? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। इसीलिए हर साल राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने संपर्क दीदी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो संपर्क दीदी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है उत्तराखंड राज्य सरकार ने, यानी कि सी ऑप्शन से हो जाएगा। लॉकडाउन के दौरान उत्तराखंड के स्टूडेंट की टीचिंग प्रॉपर तरीके से चलती रहे, इस उद्देश्य से ये ऐप जो है लॉन्च किया गया है। अब इस ऐप को उत्तराखंड राज्य सरकार ने लॉन्च किया है। तो उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। और गवर्नर कौन है? बेबी रानी मौर्य। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। हाल ही में रोगी देखभाल देखभाल के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? आपको बताना है। आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें, अपने स्टडी रिलेटेड इसको शेयर करें व्हाट्सएप ग्रुप में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके और इसी प्रकार के आप हमारे वीडियो देख सकें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।